आप देख रहे हैं India Public Khabar और मैं हूं अर्जिता। भारत को विविधताओं में एकता का देश कहा जाता है। हमारी संस्कृति, विचार, खान पान और रहन सहन बाकी दुनिया से काफी अलग है। ये सारी खास चीजें भारत को दूसरे देशों से अलग बनाती हैं। लेकिन क्या आपने कभी ऐसे समुदाय के बारे में सुना है जहां शादी होने के बाद दुल्हन दूल्हे के घर नहीं जाती, बल्कि दूल्हा दुल्हन के घर आकर रहता है? हम बात कर रहे हैं मेघालय की खासी जनजाति के बारे में। उत्तर पूर्व भारत के मेघालय राज्य में खासी समुदाय महिलाओं के अधिकार का सबसे अच्छा उदाहरण माना जाता है। इस राज्य की लगभग 25% आबादी इसी समुदाय से ताल्लुक रखती है। आपको जानकर हैरानी होगी कि इस समुदाय में माता-पिता की संपत्ति पर पहला अधिकार महिलाओं का होता है। परिवार की सबसे छोटी बेटी पर सबसे अधिक जिम्मेदारी होती है और वहीं घर की संपत्ति की असली मालकिन भी महिला ही होती है। इससे निर्णय लेने में स्त्रियों की भूमिका महत्वपूर्ण हो जाती है। इसलिए वहां की स्त्रियों को अपने परिवार के पुरुषों पर निर्भर नहीं रहना पड़ता। इस समुदाय के लोगों को अपना जीवन साथी चुनने की पूरी आजादी होती है। इसके साथ ही महिलाएं अपनी इच्छा पर किसी भी वक्त अपनी शादी को तोड़ सकती हैं। गारो, खासी और जयंतिया जनजातियों में स्त्रियों की ये भूमिका देश के अन्य भागों से उसे विशेष बनाती है। गारो और जयंतिया जनजातियों में भी शादी के बाद दूल्हा अपनी ससुराल में जाकर रहता है। यहाँ की स्त्रियां अपनी रुचि और अपने कौशल के आधार पर अपने पेशे भी चुन सकती हैं। उन पर यह नहीं थोपा जा सकता कि वो घर के ही काम करेंगी या वो और कुछ नहीं कर सकती। मातृसत्तात्मक समाज होने के कारण वहाँ स्त्रियों के प्रति हिंसा भी लगभग नगण्य है। यहाँ के बाजार और दुकानों पर भी महिलाएं ही काम करती हैं। डाउकी की छोटी-छोटी दुकानें चलाने वाली लड़कियों को देखकर इस समाज की विशेषता का सहजता से पता लगाया जा सकता है। शेष भारत के लोगों के लिए ये कौतूहल का विषय हो सकता है कि विवाह के बाद पुरुष अपने घर नहीं बल्कि अपनी पत्नी के घर रहे। डाउकी के समाज का ये अद्भुत रूप न केवल पर्यटक की भांति देखने लायक है बल्कि बहुत कुछ सीखने लायक भी है कि कैसे देश के अन्य हिस्सों के पुरुष स्त्रियों के प्रति सहज हो सकते हैं। इस खास खबर में फिलहाल इतना ही। देश और दुनिया की बाकी तमाम खबरों के लिए सब्सक्राइब करें India Public Khabar के यूट्यूब चैनल को। वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें।